कि पहाडों से एक आवाज आई थी यह कहानी दादी ने सुनाई थी एक परी रहती थी बादलों में एक लड़का गिना जाता था पादलों में कहता था बादलों से कोई आने वाला है जमीन पर उतर कर मेरी सांसों में समाने वाला है उसे बिना देखे इजहार करता हूँ, कहता था मैं उसे खुछ से भी ज़्यादा प्यार करता हूँ इतना सब सुनकर परी ने जमीन पर आने की खानी मा ने रोका, बाबा ने संधाया पर किसी की एकना राद का वक्त चारो तरफ अंधिरा धार, रोशनी के ना अब जान से आद आया है कि चान की रोशनी भी तो फीकी पढ़ जाएगी जब वो तरकर मेरी छट पर आएगी तो कहानी ने नया मोड लिया, परी ने ज्यार की खातिर खाब उसे रिष्टा तोड लिया कहीं में सपना तो नहीं देख रहा ही मेरे सामने कौन था, उस बोलता क्यों नहीं इस तरह चुपकी सादे की मोल लिया फिर उसने कहा कि मा बाबा घर बार सब छोड दिया मैंने, बहुत खाब सजाये थे काफी उंचा उड़ना था, सब तोड दिया मैंने आज से मेरे किसमत के ताले की चाबी तोगने, बेचैन सी मेरी धड़कन की बेतावी दोगने मेरा सुक दुख हसना